Hello friends, welcome back my YouTube channel to the point home science. Friends, यहाँ पे आज जो मैं डिस्कस करने जा रही हूँ बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पे ये आपकी टॉपिक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे ये आपका थर्ड ईयर जो आपका एग्ज़ाम हो रहा है उसका आ, Model Paper है, यानी third semester home science का Model Paper है। और ये जो है आप लोग देख सकते हैं paper कोड है आपका three one one zero one four. Okay, paper code आपका है। और ये जो है B A B S C second year third semester. Okay, second year B A second year third semester आपका जो है एग्जामिनेशन आपका क्या है, तो एग्जामिनेशन आपका जो है दो हज़ार बाईस तेईस है। paper किसका है, तो paper ये आपका है Home science का। किसका, तो Home science का paper है और ये First Paper है। क्या है, First Paper home science का है, जो कि आपके देखिए B A B S C second year third semester examination आपका दो हज़ार बाईस तेईस का है। Home science है आपका। ओके, Home science है और paper आपका फर्स्ट है। यहाँ पे Home science, ओके ये लिख लीजिए, Home science है। ओके, तो आज हम लोग इसी Model Paper को देखेंगे जो कि आपके paper ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट क्या समझ जाइए कि बिल्कुल आपका paper आउट हो गया इस तरीके से मान के चलिए। आपका paper बहुत, मैंने बहुत अच्छे से इससे जो है एक Model Paper का रूप देने की कोशिश की और बहुत अच्छे से मैंने इसको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चनों को इसमें मैंने ऐड किया जो आपके Home science के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा और आप लोग का इसमें बहुत ज़्यादा जो है क्वेश्चन इससे फंस भी जाएंगे और क्या कहते हैं सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ओके, तो paper का नाम तो आप लोग को पता है। आपके paper का नाम जो है वो है advance nutrition and human development. Okay, क्या है आपका Human Development आपका है advance nutrition and human development. Okay, तो इसमें मैंने आप लोगों को फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट भी कर दिया है, तो आप लोग जो है वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वो चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी मैं सेकंड यूनिट भी आप लोग को कंप्लीट करा दूंगी। देखिए यहाँ पे दिया गया है समय आप लोग का कितना रहेगा, तीन घंटे का आपको समय दिया जाएगा और आपके मार्क जो होंगे वो क्या होंगे, तो आपके पचहत्तर होंगे। बाकी मैंने आप लोग को बताया था कि जो पच्चीस नंबर होता है ये कॉलेज की तरफ से होता है, जो आपकी प्रेजेंटी आपके जो प्रोजेक्ट वगैरह बनाते हैं उसके ऊपर दिया जाता है। ओके, तो पहला यहाँ पे पहला खंड है और पहले खंड में देखिए यहाँ पे आपको निर्देश दिया गया है कि सभी खंडों के निर्देशानुसार प्रश्नों को आपको करना है। ठीक है, जितने भी आपके खंड हैं सबके आपको उनके निर्देश के अनुसार क्वेश्चन को करना है और सबके निर्देश दिया गया है। पहला सेक्शन ए यानी खंड ए, तो ये क्या है आपका, आपका ये है very short answer type question, ठीक है। यहाँ पे ये वेरी शॉर्ट टाइप आंसर यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिसमें कि देखिए यहाँ पे दिया गया है निर्देश में कि इस खंड के सभी प्रश्नों के उत्तर आपको लगभग पचास शब्दों में देने हैं। कितने? पचास शब्दों में देने हैं सभी प्रश्नों के उत्तर, यानी कि सभी प्रश्न आपको करने हैं। तो देखिए पहला जो है, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, देख सकते हैं आप लोग। जो है विकास को परिभाषित करना है, डिफिनीशन डेवलपमेंट का आपको देना है, यानी कि विकास को परिभाषित करना है, विकास क्या है, और विकास को मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद आरडीए का अर्थ आपको बताना है, जो सन 2020 का आरडीए है, 20 का नहीं, यानी कि आरडीए का फुल फॉर्म आपको बता देना है, उसका अर्थ बता देना है कि आरडीए क्या होता है। ओके, उसके बाद है ये आपका सेकंड क्वेश्चन था। उसके बाद आप तीसरा क्वेश्चन देख सकते हैं, मीनिंग ऑफ पर्सनालिटी को बताना है, यानी कि आपको क्या लिखना है यहाँ पे, तो व्यक्तित्व के जो है व्यक्तित्व का अर्थ यहाँ पे आपको बताना है। क्या करना है, तो व्यक्तित्व के अर्थ को बताना है, सिर्फ पचास शब्दों में देना है, ये भी कर, याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एच आई वी एड्स जो होता है इसका फुल फॉर्म लिखना है। क्या करना है, एच आई वी एड्स का सिर्फ फुल फॉर्म लिखना है, तो इसको लिख दीजिएगा। उसके बाद संतुलित आहार को परिभाषित कीजिए। मैंने संतुलित आहार बहुत डिटेल से आप लोग को पढ़ाया है, आप संतुलित आहार का वीडियो जो है आप लोग ज़रूर देखिएगा, उससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन फंसेगा। अभी इसी में देखिएगा कितने क्वेश्चन आए हुए हैं। ओके, उसके बाद है कोलेस्ट्रम क्या है, तो सबको पता है कि कोलेस्ट्रम क्या है, माँ का गाढ़ा दूध होता है, पहला दूध। ओके, उसके बाद है आपका यहाँ पे six number, seven number question जो है आपका, सेवन नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है, तो सेवन नंबर क्वेश्चन आपका क्या है, तो सेवन नंबर क्वेश्चन है मध्य बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्य के बारे में बताना है। क्या करना है, तो डेवलपमेंट जो है जो आपका ट्रास आप मिडिल चाइल्डहुड के बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। ओके, तो मध्य बाल्यावस्था के विकासात्मक कार्य लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आहार योजना क्या है, मैंने ये भी बहुत अच्छे से आप लोग को पढ़ाया है, जो जो मैंने पढ़ाया वो मैं आपको बता दे रही हूँ। और बाकी सभी मैं सभी ये नहीं है कि थर्ड ईयर का अभी एग्ज़ाम हो रहा है और क्या कहते हैं, वैसे भी मैं इसके सभी टॉपिक को कंप्लीट करने वाली हूँ और बहुत जल्दी एग्ज़ाम से पहले लगभग आप लोग को टॉपिक मिल जाएगी। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ओके, अगर आप लोग मान लीजिए कि थर्ड ईयर में हैं तो आप लोग थर्ड सेमेस्टर का paper देंगे, फिर फोर्थ सेमेस्टर का paper देंगे, तो अगर आप अपने फोर्थ सेमेस्टर की भी तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके, चलिए, किशोरावस्था की विशेषताएं, ये तो क्वेश्चन मैंने अभी अभी आप लोग को दिया था, उसमें भी मैंने बताया था कि किशोरावस्था की विशेषताएं, किशोरावस्था की समस्याएं, किशोरावस्था में संवेगात्मक विकास। तो किशोरावस्था बहुत इंपॉर्टेंट है, किशोरावस्था आप लोग बिल्कुल पढ़ लीजिएगा। अनुपूरक आहार क्या है, ओके, ये आपका ten question very short question था, यानी अति लघु उत्तरीय में दस क्वेश्चन आपके हैं, दसों क्वेश्चन के आपको उत्तर देना है, ये ऑप्शनल नहीं है। बी सेक्शन, अब आपका बी सेक्शन आ गया। बी सेक्शन में आपका क्या है, तो इसमें ये शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन है, ओके। लघु उत्तरीय है आपका, क्या है, लघु उत्तरीय प्रश्न है। इसमें जो है आपको क्या करना है, सिर्फ पाँच प्रश्नों के उत्तर देने हैं। कितने, तो यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ पाँच प्रश्नों के उत्तर देने हैं और प्रत्येक लगभग दो सौ शब्दों में उत्तर देने हैं, ओके। दो सौ शब्दों में आपके उत्तर होंगे। ये आपके नोट हो गए। सेकंड क्वेश्चन यानी कि यहाँ से वो आप लोगों ने देखा, पहला था अति लघु उत्तरीय, अब यहाँ पे आपको बताना है संतुलित आहार का महत्व। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, संतुलित आहार का महत्व। सेकंड थर्ड नंबर क्वेश्चन जो आपका है, माता पिता के उत्तरदायित्वों के बारे में आपको लिखना है। क्या करना है, माता पिता के उत्तरदायित्वों के बारे में बताना है कि माता पिता का बच्चों के प्रति क्या, यानी उनके पेरेंट्स जो होते हैं उनके प्रति उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना होगा, ओके। उसके बाद है आपका फोर नंबर क्वेश्चन, शैशवावस्था के दौरान क्या है, तो शैशवावस्था के दौरान किन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, इसके बारे में आपको यहाँ पे लिखाना है। किन किन पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, कितना होता है, ये आपको यहाँ पे बताना होगा। उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन आपका जो है पर्सनालिटी, यानी कि व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में बताना है। तो व्यक्तित्व आप लोग वातावरण हो गया आपका, ठीक है, वंशानुक्रम हो गया, सामाजिक हो गया, शारीरिक विकास हो गया, मानसिक विकास, तो ये सारे इसके फैक्ट होते हैं जो कि व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, ओके। उनकी संस्कृति हो गई। उसके बाद ये देखिए, मैंने किशोरावस्था समस्याओं की बात की तो ये देखिए आ भी गया, किशोरावस्था समस्याओं के बारे में बताइए। वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये लिख के ले लीजिए, आपका ये हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। तो कोई भी मैंने यहाँ पे जितने प्रश्न बताए बहुत इंपॉर्टेंट बताए हैं, सारे क्वेश्चनों को एकदम रट लीजिएगा, ये आपके paper ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन होगा वो क्या होगा, आहार आयोजन को प्रभावित करने वाले कारक। ये भी मैंने आप लोग को बहुत डिटेल से पढ़ाया है, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगी संतुलित आहार का, प्लस आप लोग को आहार आयोजन के सिद्धांत हो गए प्रभावित, इन सब के लिंक मिल जाएंगे, आप लोग एक बार वीडियो जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका होगा वो क्या होगा, एट नंबर क्वेश्चन की वयःसंधि में होने वाले शारीरिक तथा हार्मोन्स संबंधी परिवर्तनों के बारे में बताइए, ओके।
ये आपका एट नंबर क्वेश्चन हो गया। नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक वृद्ध व्यक्ति के लिए क्या करना, आहार आयोजन करना है। एक वृद्ध व्यक्ति के लिए आहार आयोजन करना है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन paper आया है आप लोगों का, तो इस तरीके से आप लोग अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसलिए मैंने आप क्वेश्चन paper की तरह ही आप लोगों को क्वेश्चन paper बनाने की कोशिश की है। यहाँ पे जो क्वेश्चन होगा वो क्या है, अब आपका सेक्शन सी आ गया, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है यहाँ पे, यानी कि आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें आपको सिर्फ क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे टू क्वेश्चन के आंसर देना है, दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, वो भी प्रत्येक प्रश्नों के जो उत्तर होंगे वो 500 शब्दों में होंगे। ओके, चलिए तो इसका जो टेन नंबर क्वेश्चन है वो क्या है, तो वो है आपका कि विशिष्ट अवस्थाओं में पोषण के महत्व का विस्तार पूर्वक अवस्था जो है विस्तार पूर्वक लिखे। देखिए यहाँ पे विशिष्ट का जो है, तो विशिष्ट अवस्थाएं कौन सी होती हैं, तो आपके दो होते हैं, एक आपका क्या हो गया गर्भावस्था हो गया, और दूसरा जो होता है वो क्या होता है, तो वो होता है आपका दुग्धपान कराने वाली जो लेडी होती है। तो इन दोनों के लिए आपके उनके जो पोषक तत्व होते हैं उनके महत्व को आपको विस्तार से बताना है। यहाँ पे विशिष्ट अवस्था लिख दिया गया है, तो आपका विशिष्ट का मतलब हो गया गर्भावस्था और दुग्धपान कराने वाली लेडी। ओके, तो इनके बारे में आपको यहाँ पे लिखना होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो लॉन्ग का होगा, देखिए दो प्रश्न देने हैं आपको, यहाँ पे आपको तीन चार क्वेश्चन मिल जाएंगे, उसमें से दो आपको जो इजी लगता है उन क्वेश्चनों को आपको कर देना है। ओके, तो बहुत अच्छा paper रहता है आप लोग का, इस तरीके से दिया रहता है। प्रौढ़ावस्था में शैक्षिक तथा व्यवसायिक समायोजन के बारे में विस्तार से बताइए। ओके, तो उसके बाद आप लोग ये एक क्वेश्चन है, ये आपका गर्भा एक गर्भवती महिला के लिए आवश्यक पोषक तत्वों को बताइए। गर्भवती महिला के लिए एक दिन की आहार तालिका, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग आराम से बना सकते हैं इसके जो है आहार तालिका। सुबह उसको क्या देना चाहिए, सुबह सो के उठे एक गिलास दूध दे दो, फिर उसके बाद नाश्ता में नाश्ता में आप लोग उसको जो है दूध दे सकते हैं, चाय तो नहीं दिया जाता, उसके बाद फ्रूट दे सकते हैं और कोई हेल्दी नाश्ता जैसे आप लोग दलिया वगैरह दे सकते हैं। उसके बाद फिर दोपहर का देखिए बीच बीच में, क्योंकि गर्भवती स्त्री है तो उसको बीच में देना है, तो उसके बाद दोपहर का लंच में उसके लिए खाना की तैयारी कर दीजिए, फिर शाम के नाश्ता, ठीक, फिर रात का डिनर। इस तरीके से आपको एक आहार तालिका, मैं आप लोग को आहार तालिका बनाना सिखा दूंगी। ओके, तो इस तरीके से आप लोग आहार तालिका बना सकते हैं। पोषक तत्व के बारे में लिखना है। यहाँ पे देखिए मैंने एक क्वेश्चन ये भी आप लोग को बताया था कि संवेगात्मक विकास जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हर paper में पूछा गया है। जब हम लोग भी पढ़ते थे बीएम में किए उस टाइम भी हमारा ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आया हुआ है कि संवेगात्मक विकास क्या है, संवेगात्मक विकास के को कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं। बहुत अच्छा है और वेरी इंपॉर्टेंट आपका ये क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको ज़रूर देखिएगा। ओके, और इस तरीके से ये आपके कितने क्वेश्चन लॉन्ग में दिए गए हैं, एक दो तीन चार क्वेश्चन है, आपको दो करने हैं। तो बहुत अच्छा paper है आप लोगों का, आप लोग इसको बहुत अच्छे से करने की कोशिश करिएगा और इन सारे क्वेश्चनों को आप लोग रट लीजिएगा, क्योंकि इन्हीं जो ये सारे क्वेश्चन थे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके आपके paper ऑफ व्यू के लिए, तो आप लोग इसको ज़रूर रट के आइएगा। ओके, paper देने जाइएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और I wish आप लोग को सारे क्वेश्चन इसी से मिल जाएं, इसी से फंस जाएं और आप लोग का paper बहुत अच्छा हो। तो आप लोग अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।